Hello guys, कैसे हैं आप सब? लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि हेडिंग फैमिली क्या होती है, हमने पैराग्राफ के टैग को देखा था और हमने बोल्ड, इटैलिक, कोट्स वगैरह के टैग्स को देखा था। आज हम देखेंगे हेडिंग फैमिली और पैराग्राफ के टैग से कुछ attributes और साथ ही साथ हम देखेंगे कि इनलाइन और ब्लॉक एलिमेंट में क्या फ़र्क है। So guys, let's get started. सबसे पहले मैं यहाँ पे एक नई फाइल बना लेता हूँ tut three dot H T M L और मैं जल्दी से अपना बॉयलर टेम्पलेट कोड डाल लेता हूँ। डॉक्यूमेंट की जगह मैं यहाँ पे ट्यूट थ्री लिख के सेव करता हूँ और ओपन विद लाइव सर्वर करता हूँ। ये मेरे पास ट्यूट थ्री टाइटल आ गया। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। अब मैं बॉडी के अंदर यहाँ पे एक एच वन का टैग लिखता हूँ। मैं यहाँ पे लिखता हूँ I am Kashif. मैं क्रोम पे जाता हूँ, मेरे पास ये I am Kashif left side पे अपेयर हो गया। लेकिन मैं चाहता हूँ ये हेडिंग मेरे पास सेंटर में आ जाए, तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इसके लिए मुझे यहाँ पे लिखना पड़ेगा align is equal to centre. Align is equal to centre लिख के क्या होगा, मेरी हेडिंग सेंटर में आ जाएगी। ये हमारे पास हेडिंग फैमिली का एक एट्रीब्यूट है जिससे हम किसी भी चीज़ की पोजीशन चेंज कर सकते हैं। मैं चाहता हूं कि मैं यहाँ पे एक एच टू का टैग लिखूं और मैं लिखूं हेलो वर्ल्ड। ये मेरे पास बाय डिफ़ॉल्ट लेफ्ट साइड पे अपेयर हो जाएगा, लेकिन मैं चाहता हूं कि ये मेरे पास राइट साइड पे अपेयर हो। मैं करूंगा align is equal to right और ये मेरे पास राइट साइड पे अपेयर हो गया। इसी तरह अगर मैं यहाँ पे कोई भी टैग लिखूं, एच वन में ही मैंने हेलो लिख दिया और मैं चाहता हूं कि मेरे पास ये लेफ्ट साइड पे अपेयर हो, तो ये पहले ही बाय डिफॉल्ट लेफ्ट साइड पे है। लेकिन अगर हम यहाँ पे align is equal to left लिखें भी तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ये बाय डिफॉल्ट ही लेफ्ट साइड पे है, इसलिए हमें इसको लिखने का कोई फायदा ही नहीं है। इसके बाद हम पैराग्राफ की तरफ मूव करते हैं। मैं यहाँ पे लिखता हूँ पैराग्राफ और कोई भी डमी पैराग्राफ यहाँ से लिख लेता हूँ। मैं यहाँ पे ऐसे करता हूँ, इसको कॉपी कर लेता हूँ और ऐसे कर लेता हूँ। मैं वापस आता हूँ। अब ये मेरे पास एक डमी टेक्स्ट कॉपी हो गया, ये मेरे पास वो टेक्स्ट है जो कॉपी हो गया। अब मैं चाहता हूँ कि मेरा ये टेक्स्ट सेंटर में आए, तो मैं पहले इस टेक्स्ट को थोड़ा सा कम कर लेता हूँ ताकि मैं आपको सही से समझा सकूँ। ऐसे कर लेता हूँ, मैं सेव करता हूँ, ये मेरे पास इतना टेक्स्ट आ गया। अब मैं यहाँ पे लिखता हूँ align is equal to centre. पहले क्या था, पैराग्राफ यहीं पे था, अब दोनों तरफ से बराबर स्पेसेस आ गई और मेरा पैराग्राफ सेंटर में आ गया। मैं कहता हूँ नहीं, मेरा पैराग्राफ लेफ्ट साइड पे होना चाहिए। मेरा पैराग्राफ लेफ्ट साइड पे था बाय डिफॉल्ट ही। मैं कहता हूँ नहीं, मेरा पैराग्राफ राइट साइड पे आना चाहिए। ये मेरा पैराग्राफ राइट साइड पे आ जाएगा। अब मैं अगर इस पैराग्राफ को कॉपी करके ज़्यादा सा पैराग्राफ लिख लूँ, जैसे मैं यहाँ पे भी पेस्ट कर दूँ ऐसे, अब ये मेरे पास इतना ज़्यादा पैराग्राफ आ गया। मैंने यहाँ पे क्या किया, अलाइन राइट, तो राइट साइड से सारी लाइंस अलाइन हो जाएंगी लेकिन लेफ्ट साइड से नहीं होंगी। मैं अगर यहाँ पे सेंटर लिख दूं तो सारी लाइंस में बराबर डिस्टेंस आ जाएगा लेकिन लाइन बराबर नहीं होंगी। अक्सर हम वेबसाइट्स में देखते हैं कि लाइन यहाँ से बिल्कुल बराबर होती है। जैसे मैं अगर यहाँ पे आपको एक वेबसाइट दिखाऊं, आ, ये ये देखो, यहाँ से बिल्कुल सारी चीज़ें अलाइन है। तो हम इस तरह से टेक्स्ट को कैसे कर सकते हैं, इसके लिए हमारे पास एक एट्रीब्यूट है जिसको हम कहते हैं जस्टिफाई। मुझे सिर्फ यहाँ पे जस्टिफाई लिखना पड़ेगा। इससे क्या होगा, मेरा सारा टेक्स्ट अलाइन हो जाएगा एक रो में। जिस तरह से हम चाहते हैं कि साइड से भी डिस्टेंस बराबर हो और दूसरी साइड से भी डिस्टेंस बराबर हो, तो मेरे पास इस तरह से ये जस्टिफाई हो गया। मोस्टली पैराग्राफ में जस्टिफाई ही यूज होता है, सेंटर लेफ्ट वगैरह नहीं यूज होते। अब हम देखते हैं कि इनलाइन एलिमेंट और ब्लॉक एलिमेंट में क्या फ़र्क है। मैं यहाँ पे सबसे पहले एच वन में एक चीज़ लिखता हूँ, मैं लिखता हूँ हेलो वर्ल्ड, मेरे पास यहाँ पे अपेयर हो गया। अब मैं अगर यही टैग को कॉपी करूँ और मैं यहाँ पे कुछ और लिख दूँ, मैं यहाँ पे काशिफ लिखता हूँ, मेरे पास ये दूसरी लाइन में अपेयर हो गया। मैं अगर इसी तरह तीसरा टैग भी लिखूं तो मुझे तीसरी लाइन में अपेयर हो जाएगा इस तरह से। ये इसी तरह मैं पैराग्राफ का टैग लिखता हूँ और उसमें भी मैं यही चीज़ें रिपीट करता हूँ, मैं हेलो वर्ल्ड लिखता हूँ तो मेरे पास ये एक लाइन में आ गया। इसी तरह मैं नीचे गया और मैं यहाँ पे काशिफ लिखता हूँ, ये भी मेरे पास नीचे वाली लाइन पे आ गया। लेकिन लेकिन अगर मैं काशिफ को बोल्ड करना चाहता हूँ, यहाँ पे क्या हो रहा है कि अगर मैं कोई नया टैग शुरू करता हूँ तो वो नीचे वाले लाइन पे मूव कर जाता है, पूरी लाइन की जगह ले लेता है और नीचे वाली लाइन पे मूव कर जाता है। लेकिन अगर मैं यहीं पे ही काशिफ को बोल्ड करना चाहूँ तो मैं क्या करूँगा, मैं यहाँ पे बोल्ड का टैग लिख के काशिफ को पेस्ट कर दूंगा। ये यहाँ पे बोल्ड हो गया। यहाँ से नया टैग तो शुरू हुआ था लेकिन ये काशिफ नीचे वाली लाइन पे मूव नहीं हुआ। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इस वजह से हुआ क्योंकि हेडिंग्स और पैराग्राफ हमारे पास block elements हैं, यानी ये पूरी की पूरी लाइन की पूरी की पूरी रो की जगह ले लेते हैं, अपने के अपने बाद रो में किसी को नहीं आने देते। इसी तरह पैराग्राफ है, हेलो वर्ल्ड के बाद जब मैंने दूसरा पैराग्राफ लिखा तो पहले हेलो वर्ल्ड ने अपनी पूरी जगह ले ली थी, लेकिन यहाँ पे जब हमने बोल्ड लिखा तो बोल्ड हमारे पास ब्लॉक एलिमेंट नहीं बल्कि इनलाइन एलिमेंट है। इनलाइन एलिमेंट सिर्फ अपने वर्ड की ही जगह लेते हैं, यानी उसके आगे कोई दूसरा वर्ड प्लेस हो सकता है। इसलिए बोल्ड के टैग ने हमारी नीचे वाले लाइन पे मूव नहीं किया बल्कि उसी लाइन पे ही खड़ा रहा। अब यहाँ पे अगर मैं कोट्स भी लिखूंगा, क्योंकि कोट्स भी हमारे पास क्या है, यहाँ पे अगर मैं लिखूं कोट्स, क्यों लिखता हूं मैं ऐसे, और मैं काशिफ पेस्ट करता हूं तो यहाँ पे कोट्स भी आ जाएंगे। लेकिन अगर ये ब्लॉक एलिमेंट होता तो ये काशिफ को नीचे वाले लाइन पे मूव करवा देता। इसलिए जो भी block elements हैं, सिर्फ अभी के लिए इतना ही समझ लेना है कि जो block elements हैं वो पूरी रो की जगह लेते हैं और जो inline elements हैं वो सिर्फ अपने वर्ड के अकॉर्डिंगली जगह लेते हैं। जितना उनका वर्ड होगा उतनी ही जगह वो लेंगे, लेकिन जो हमारे पास block elements हैं वो पूरी रो की जगह ले लेंगे। तो अब तक के लिए गाइज इतना ही। We will meet next time.